दोस्तों नमस्कार, कर्नल Ajay CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। दोस्तों Ajayastromoneyguru संभवतः विश्व का पहला एस्ट्रो फाइनेंस डिजिटल चैनल है जो आपको इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस एवं फंडामेंटल एनालिसिस के आधार पर आपको विश्लेषण प्रस्तुत करते हैं, साथ साथ देश दुनिया की खबर से आपको रू-, रूबरू कराते हैं। दोस्तों आपको याद होगा कि हमने आपको चने के ऊपर जब चने के भाव छह सौ, छह हज़ार पाँच सौ से छह हज़ार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल चल रहा था और दालों में शानदार तेजी दर्ज थी, ऊपरी स्तरों पर हमने मुनाफा वसूली के संकेत दिए थे, इशारा किया था कि मुनाफा वसूल कर लेना चाहिए। भारत सरकार की भारत ब्रांड चने की दाल अब बाजार में 25% हिस्सेदारी रख के सबसे अधिक बिकने वाला ब्रांड हो गया है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों तेजी आने के बाद तेजी और मंदी आने के बाद मंदी के 50 कारण गिनाने से कभी किसी व्यापारी या व्यवसायी को फायदा नहीं हुआ है। हाँ, हमारा प्रयास ये रहता है कि देश दुनिया की खबर के साथ साथ आपको विश्लेषण भी दिया जाए और आप भारत ब्रांड चना की दाल की जो कीमतें हैं वो बाजारों में काफी सस्ती है और इस वजह से बाजार का 25% से अधिक हिस्सा अब भारत ब्रांड दालों के पास आ गया है, ऐसा कहना है सरकारी एजेंसियों का। उपभोक्ता मामले के सचिव श्री रोहित कुमार सिंह ने कहा कि भारत ब्रांड के तहत खुदरा बिक्री की जाने वाली सरकार द्वारा खरीदी गई चना दाल मूल्य लाभ के कारण अपने लॉन्च के 4 महीने से कम समय में भी लगभग एक, अ, चौथाई बाजार हिस्सेदारी के साथ घरेलू उपभोक्ताओं के बीच सबसे अधिक बिकने वाला ब्रांड बनकर उभरा है। गौरतलब है कि एक महत्वपूर्ण खबर जो बिजनेस स्टैंडर्ड में छपी है उसके अनुसार अक्टूबर 2023 में लॉन्च की गई भारत ब्रांड चना दाल को बढ़त हासिल है क्योंकि इसकी कीमतें अन्य ब्रांडों से लगभग 80 रुपए प्रति किलोग्राम की तुलना में 60 रुपए प्रति किलोग्राम है, यानी जबरदस्त 25% के आसपास इसकी कमी है। और यही वजह है कि पूरे देश में भारत ब्रांड सरकारी दाल की हिस्सेदारी अब 25% से अधिक हो गई है। गौरतलब है कि 23 अक्टूबर को लॉन्च की गई भारत ब्रांडेड चना दाल की बढ़त हासिल हो गई है क्योंकि इसकी कीमतों में काफी कमी है। रोहित सिंह ने पीटीआई की भाषा से कहा कि प्रतिक्रिया इतनी अच्छी रही कि देश में परिवारों के बीच चना दाल की 1.8 लाख टन मासिक खपत में से एक चौथाई भारत ब्रांड चना दाल है। अक्टूबर 2023 से लगभग 2.28 लाख टन भारत ब्रांड चना दाल बेची गई है, जिसका मासिक, मासिक औसत बिक्री लगभग 45,000 टन है।
गौरतलब है कि शुरुआती बिक्री 100 खुदरा केंद्रों के माध्यम से शुरू हुई थी, अब 21 राज्यों के एक सौ उनतालीस शहरों को कवर करते हुए 13,000 तक पहुंच गई है। मोबाइल और फिक्स खुदरा बिक्री केंद्र दोनों को मिलाकर। गौरतलब है इस कदम से दालों की महंगाइयों को नियंत्रित करने में मदद मिली है और खाद्य सचिव ने यह भी कहा है कि दालों की कीमत एक टोकरी के रूप में व्यवहार करती है। चने की कीमतों को नीचे लाने के लिए बफर स्टॉक का उपयोग करने, अन्य दालों की कीमतों पर भी इसका एक प्रभाव पड़ता है। सरकार घरेलू उपलब्धता को बढ़ावा देने और कीमतों को अंकुश लगाने के उद्देश्य से पिछले कुछ वर्षों से चना सहित विभिन्न प्रकार की दालों का बफर स्टॉक बनाए रखी है। ये पहली बार है कि सरकार नेफेड और एनसीसीएफ केंद्रीय भंडार और पांच सहकारी समितियों के माध्यम से भारत ब्रांड के तहत चना दाल की खुदरा बिक्री कर रही है। गौरतलब है कि इन एजेंसियों को बफर स्टॉक का कच्चा चना सैंतालीस दशमलव आठ तीन रुपए प्रति किलोग्राम के रियायती दरों पर इस शर्त पर दिया जा रहा है कि उन्हें खुदरा कीमत साठ रुपए प्रति किलोग्राम से अधिक नहीं होनी चाहिए। एजेंसियों ने सरकार से कच्चा चना खरीदती है और उसकी मिलिंग करती है और भारत ब्रांड तहत खुदरा बिक्री करने से पहले उसे पॉलिश भी करती है। गौरतलब है कि फिलहाल 15 लाख टन चना सरकारी बफर स्टॉक में मौजूद है। चना दाल के अलावा भारत ब्रांड के तहत भारतीय खाद्य निगम यानी एफसीआई का गेहूं का आटा भी बेच रही है और कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए उसी ब्रांड के तहत एफसीआई चावल की बिक्री पर भी विचार कर रही है। हालांकि कुछ वर्षों से देश में दालों का घरेलू उत्पादन बढ़ा है, लेकिन अभी तक उसकी खपत उत्पादन के मुकाबले अधिक है। इस अंतर को पूरा करने के लिए भारत दाल, आयातित दालों पर निर्भर है। देश अकेले चने और मूंग में आत्मनिर्भर है और कमी को पूरा करने के लिए अन्य दालों अन्य दालों का आयात किया जाता है। दोस्तों, ये सारी जानकारी आपको बिजनेस स्टैंडर्ड बिजनेस न्यूज़पेपर में छपी एक खबर के, के अनुसार प्रेषित की जा रही है। दोस्तों, आपको याद होगा चने पर सबसे पहले पांच महीने पहले हमने आपको अग्रिम विश्लेषण देते हुए कहा था कि चने में हमें तेजी के संकेत नजर आ रहे हैं और चना जो बयालीस, तियालीस, चौवालीस सौ रुपए से यानी बयालीस से चौवालीस सौ रुपए ट्रेड हो रहा था, वो पैंसठ सौ से सड़सठ सौ रुपए तक ट्रेड हुआ। ऊपरी दामों पर हमने आपको संकेत दिए थे कि सरकार इसमें इंटरवेंशन कर सकती है और अब चने के दामों के अंदर गिरावट संभव है। देखिए, चने के दामों में जबरदस्त गिरावट दर्ज हो गई है। तो दोस्तों, कहां से तेजी बनने की संभावना है, कहां की से मंदी की संभावना बन सकती है, इसकी क्या, इसकी विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए आप संपर्क करें। खाद्य तेलों के अंदर आपको अक्टूबर महीने में हमने सोया और सर, सोया, सरसों, सूरजमुखी के अंदर तेजी की बात कही थी। नवंबर महीने में शानदार तेजी बनी। इसके अतिरिक्त आपको याद कीजिए, मसालों में छोटी इलायची, बड़ी इलायची, हल्दी के अलावा ड्राई फ्रूट्स में मखाने, किशमिश, इस पे भी अपडेट दिए थे जो कि अक्षर सत्य साबित हुए हैं। दोस्तों, विशेष रिसर्च और फंडामेंटल एनालिसिस और इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस के संयुक्त प्रयासों से जब कोई रिसर्च होती है तो वो आप दूसरे मेथड्स के मुकाबले अधिक प्रमाणिक और अधिक सत्यता के नजदीक होती है। आज ही विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए संपर्क कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे दिया गया है। All the very best, good luck, happy trading.